सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और साथ ही बेल आइकन को दबाएं मेरा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mayoor और आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या होता है हमारा Natural स्केल। चाहे मेल हो या फीमेल, जो आवाज़ हमें मिली है उसका जो अपना दायरा है, जो रेंज है, वो जितनी भी हो, चाहे लो में ज़्यादा हो या हाई में ज़्यादा हो, अपने हिसाब से जो म्यूज़िक का स्केल हमने डिसाइड किया है म्यूज़िक में, उसके हिसाब से अगर देखते हैं तो तीन सप्तक में पहुंचती है। बीच का मध्य सप्तक, उसमें सा से लेके ऊपर वाले सा तक आराम से, ये तो Natural बहुत अच्छे से हम इसमें गा सकते हैं। इसके अलावा लो में भी जाते हैं हम, प तक आराम से जा सकते हैं और ऊपर भी ग म तक जा सकते हैं इजीली। और इसको प्रैक्टिस से भी आप थोड़ा बहुत इंक्रीज कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि हम कैसे डिसाइड करते हैं कि मेरा स्केल क्या है। तो उसके लिए हमें बिल्कुल ज़ीरो से इसको समझना होगा। मुझे कुछ नहीं पता कि मेरा स्केल क्या है। तो अब मैं ये देखूंगा कि मेरा रेंज, मेरा पहुंच कहाँ तक है, मैं ऊपर कितना जा सकता हूँ, कौन से नोट तक जा रहा हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि लो में प तक, ऊपर में ग म या प तक, तो उससे अपने आप डिसाइड हो जाएगा। मैं आपको हारमोनियम पे थोड़ा सा इसे समझाता हूँ। तो क्योंकि मेल के लिए बोला जाता है कि कॉमन स्केल ये है, पहला काला सी शार्प, तो बाद में जो भी डिसाइड हो पहले मैं इसी से ट्राई करके ये देखूंगा कि मैं कहाँ तक गा पा रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह गर्ल्स के लिए मैं भी बताऊंगा, पहले आप ये समझ लें। तो सपोज करिए मुझे कुछ नहीं पता कि मेरा स्केल क्या है, मैं पहले जो मेल्स के लिए कॉमन स्केल है उससे ट्राई करता हूँ, ठीक है। सा रे ग म प ध नि सा, सा नि ध प म ग रे सा। ये मैंने मध्य सप्तक पूरा प्ले कर लिया। अब मैं लो की तरफ जाऊंगा पहले। सा नि ध प म प ध नि सा। सपोज करिए कि आप प तक ही आ पाए, ठीक है। तो आपको पता लग गया कि मेरा लास्ट नोट जो है वो प है या म है, ठीक है। उसके बाद फिर आप ऊपर की तरफ जाके देखेंगे, सा रे ग म प ध नि सा रे ग म आपका म तक यहाँ जाना चाहिए। और अगर प तक भी जा पा रहे हैं आप इजीली शुरू की पहली कोशिश में ही या बिना प्रैक्टिस के प तक आराम से जा रहे हैं, तो फिर आपको सी शार्प के अलावा डी भी ट्राई कर सकते हैं, डी शार्प भी ट्राई कर सकते हैं, मीन्स दूसरा काला। तो इस तरह से आपका स्केल डिसाइड होगा। इसी तरह गर्ल्स के लिए अपना स्केल डिसाइड करने से पहले गर्ल्स को जी शार्प से पहले ट्राई करना चाहिए, मीन्स चौथा काला जिसको हम बोलते हैं। सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा। तो नीचे आप देखें कि कितने नोट आप आप नीचे तक जा पा रहे हैं। सा नि ध प प तक आना ही चाहिए और ऊपर म तक आना ही चाहिए। अगर सा सा रे ग म प ध नि सा सा रे ग म प और प तक आप इजीली आ गए ऊपर वाले प तक, तब फिर आप ए से भी ट्राई कर सकते हैं या ए शार्प पांचवें काले से भी ट्राई कर सकते हैं। इस तरह आप अपना स्केल डिसाइड करें। अब मैं आपको ऊपर की तरफ लेके आऊँगा। तो ये थी जानकारी आपके अपने ओरिजिनल स्केल के बारे में। अभी अगले लेसन्स में मैं आगे की बात करूंगा। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा आपको मेरा Lesson, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.